एलो बॉस ये इतना असान नहीं है हम बहुत करीब हैं आपको एंट्री मारनी ही होगी पीज बॉस बॉस ये इतना बना वींग कि बॉस अए्चर बॉस ये इतना आपको एंट्री पर आपका क्या होगा बॉस किशोर, वो हमें यहां से जाने नहीं देगा, तु क्या करें सर? तुम्हारा एक सुनहरा भाविश्य है तुमने अभी तक अपने गन तक नहीं चलाई है गन तो मेरे पास है भी नहीं आप बिल्कुल सरी कह रहे हैं बॉस लेकिन बॉस मैं आपके लिए अपनी जान भी ने सकता हूं बॉस यह वक्त इमोशनल होने कर नहीं है सर ठीक है वन तुर त्री फोर फाइव सिक्स प्रीज वेड़ बॉस पॉस रेड़ी एक दो तीन पॉस आप वहां क्यों खने इस रास्ते से भागिये ना ओव तुम्हावी तक प्लान से नवच ने पाए इन्हें मेरी सेफटी की जरा भी चिंदा नहीं है दो साल से मैं इनका पीए हूँ पर हमेशे इनकी जहां से मैं आ ही जाता हूँ आप लोग यही सोच रहे हैं ना कि इन मामूली से फूलों के लिए मैं इनका गुलाम बना हुआ हूँ पर मैं आपको बता दूँ कि सुगंद को महसूस करना इनका जुनून है इनके घर में लैब है मेरा मतलब पफ्यूम लैब पफ्यूम बनाने में मेरे बॉस पूरे यूरोप में फेमस हैं बूची गलूम रोबो बकानों सैल्वन क्लीन जैसे बहतरीन ब्रैंड्स को मेरे मुझे एक केले की ज़रूरत है जो आखरी बचा था वो तो मैंने खा लिया शायद किचन में है कोई चांस नहीं बॉस पूरे घर में तो गया लैब में भी एक भी केला नहीं बचा बॉस का ये टैलेंट मेरे लिए मुसीबत बन गया है इनकी सुमने की शक्ती भालू से भी तेज है वेरी पावरफुल नोज उस डस्ट बिन से खुश बवा रही है इसमें सड़े हुए केले हैं बॉस क्या हुआ बॉस एक चीज तो भूली गया है क्या चीज वो मास्क देना अहां अभी देटा हूँ आपने मुझे पहले क्यों नहीं बटा है बॉस बॉस का ये स्पेशल टैलेंट कभी कभी बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर देता है ये खुश्बू के प्रेमी है और हमेशा गंदी बद्बू से दूर भागते हैं बॉस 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 क्या हुआ असपास कुछे मचली पका रहा है बॉस या कई किलोमेटर तो इंसान फरनीचर से लेकर तकिया तक सब कुछ सेट होना चाहिए उनकी अपनी अपनी जगहे पर खाने पीने के मामले में भी इन्हें सफाई बहुत पसंद है अगर प्लेट में ज़रा सी भी गंदगी हो तो खाना इनके गले से उतरता नहीं है इसलिए मेरे बॉस हमेशा डिस्पो से कुछ मजदूर बिटिश ले गए ताकि वो वहाँ पर एक बेकार सा पुल बना सकें उन्हीं में से एक थे मेरे बॉस की दादा जी आते समय उस शिप के कैप्टन की मौत हो गई वैसे वो कैप्टन बहुत ही बलमाश था सारे हिंदुस्तानियों ने अंग्रेजों को जहा के तोर पर एक जमीन दी गई जिसका नाम था कैसेंड्रा उनके दादा जी वहाँ पर आराम से जिंदगी गुजारने लगे जहां स्मार्ट फोन तो नहीं थे लेकिन जिंदगी स्मार्ट थी उन्होंने वहां बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया अपने सारे चीत में पुरानी हिंदी भाषा का प्रियोग करते थे जैसे की ब्रिकफास्ट को अलपाहार गुड आफ्टरनून को शुब मध्यवेला और गुड मॉर्निंग बन गया शुब दिन मैं यहां पर पिछले दो सालों से रह रहा हूं लेकिन इनकी भाषा मेरे पल्ले तो बिल मैं अब शादी करूंगा तो किसी पॉच्गूल लड़की से ही करूंगा क्या है कि इंडियन लड़किया थोड़ी सी बिवकूफ होती हैं सर क्या है कि पिछले दो साल से मैं यहां पर हूं और यहां के लगों से घुल मिल गया हूं यहां के लुद बहुत अच्छे हैं सर वैसे मेल जॉल करना एक कला है सर यह dh Karma और उचैनल के पास नहीं होती है सर जर्वसर के सर वह दिखने में इंडियं लगरी ने है हाँ sir मयन इसे पहले कभी देख और मैंने पहले कभी आपको किसी लड़की को देखते हुए नहीं देखा सर वन लार्ज प्लीज इन दिस प्लीज और नो टाप गॉटर प्लीज गूजी ब्लूम इंडियन यह यह पर्फ्यूम मैंने बना है इस पर्फ्यूम से तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पता चलता है तुम समझदार हो और क्रीटिव भी हो लेकिन तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हारी काबलियत नहीं देख पाते हैं लेकिन वो क्या सोचते हैं तुम उसकी परवाह नहीं करती तो हैं उनकी सला की ज़रूत नहीं करेक्ट बोल रहा हूं हर से टेंडे मुझे यहां पर लेकर आते हैं और फिर मुझे यहां से बाहर निकाल देते हैं उन्हें क्या लगता है कि मैं पेवाकूफ हूं इन्होंने मेरी जिंदगी नरक बना दी हैं कर दो ले से अन्हें जिलना देते हैं। कर दो ले सक्रवाइन जिलना देते हैं वे आए तो वे बार्स, जिलना देते हैं उन्हें जैन से सुने भी नहीं देते हैं हलो सर हलो किशोर किशोर यहां मैच शिरू होने माला है हेलमट जाहिए सर हाउ सुट अफ यू सर आपने फोन करके मुझे याद दिलाया मैं कल मैच की हाइलेट देख लूँगा गुड नाइट सर मैं क्या कर रहा हूँ क्या मैं उनका पीए हूँ यह कुछ और हूँ इस वक्त उनके पीट में पंच में नहीं मार सकता हूँ यह मेरे पीच्छे क्यों पढ़ रहा है अरे बगुवान गुड प्लीज है अरे हो गया आप तो जा सर आपका फोर प्ले हो गया हो तो पावर प्ले कर सकते हैं सब हेल रहा है यह क्या हो रहा है अरुग प्ले को आप क्यों क्यों सब्सक्राइब आप भी हो गश्रों माहाँ इसा यू सकते हैं एप टैम एंए सर वह में इसके पास अब जम्क्राइर इन्हें डिस्टर्ब मत करना नप कि आदे राध अधी आधी आधी नगी आधी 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 मैं आधी आधी तो मैं अग्या कुछत पूछने वाली थी ये टाटू एक लड़की यह जिसे मैं बहुत प्यार करता ता प्यार वो तो मैंने बस इसी से किया है hot and emotional I like that you're the best I've ever had क्या हम दोबारा मिलेंगे मैं समझ की शायद नहीं I think it's best this way एक कामकर उसे घर छोड़ दे बहुत देर हो चुकिया मैं जाहूं सर उसे छोड़ने के लिए मेरे बॉस के हाथ के टैटू की एक कहानी है छोटी सी कहानी उनकी लाइफ के बिगेस टर्निंग पॉइंट का एक रीजन है उनका फर्स्ट क्रश रोमा ने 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 पूमा समा भाया मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही है येस तुम क्या करती हो भूमा भूमा नहीं सुमा चलो जूबी हो करती क्या हो तुम मेडिकल की पढ़ाई कर रही हो नेरो सर्जन बनना ही मेरा सपना है तुम्हें एक सर्जन हो तो अपर क्या तुम मेरे भाई का खयाल नहीं रख पाऊगी मैं मैं कुछ समझी नहीं तुम्हें खाना बनाना आता है क्या उमा तुम्हें कपड़े दोने दो आते हैं न मतलब तो क्या तुम हमारी समका इस्तमाल कर रही हो सुमा प्लीज मज़ाओ रोगो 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 प्लीज तुम्हें तुम्हें की तरफ ते ऐसा करो उन्हीं के पास जाओ क्योंकि हमारे बीच सब खातम हो गया दुबारा में तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखोंगी ऐसा मत करो तू चुपो जा जिस लड़की को खाना बनाना नहीं आता उससे शादी कौन करेगा तू चुपकर संगीदा मुझे कोई कुक थोड़ी चाहिए मुझे तो बस मेरा जीवन साथी चाहिए तुम्हें का लगता है औरते सिर्फ खाना बनाने और सफाई का काम कर सकती है औरत ही अग्याद्म कि तुम्हें लगता है हमारे पास और रॉइस एक प्रशना बनाएख है पूज़ में यहां कोई काम सभाली नहीं रहता तो मैं खुत करूँगा मैं खुत करना baut बहुत हुआ अब मैं यहाँ एक पल नहीं रुकूंगा मैं जा रहा यहां से भाया शुएता तुझे इन राक्षासों के साथ रहने के बिल्कुल जरूरत नहीं है मैं हूँ ना तू मेरे साथ आजा एई खाना तो खाले अब तो यह है मेरे बॉस की फैमिली यह है सुरना दा बैट कॉप यह हर चीजों में टांग अडाती है यह है संगीता दा गुट कॉप प्यार के मामले में बिल्कुल मूफट लेकिन यह दोनों ही जालिम है और यह है श्वेता मेरे बॉस की राडली बॉस के पापा का है सदाशिव जी वो तब चल बसे जब मेरे बॉस 12 साल के थे और तब से मेरे बॉस के माँ पापा हेड अफ़ फैमिली सिर्फ एक है उनकी माँ यह थोड़ी सी एमोशनल हो जाती है कभी बैट कॉप बन जाती है और कभी गुट कॉप बन जाती है सुमा उस दिन मेरे बॉस बहुत ज़्यादा दुखी थे वो कहीं बाहर भी नहीं गए क्योंकि उस दिन काफी बारिश हो रही थी डिप्रेशन में बॉस देवदास बन गए और कॉलेज के केमेस्ट्री लैब में वो कुछ करने की कोशिश कर रहे है और उस दिन बॉस ने अपने ग्रेट क्यालेंट को पहचाना और वो पॉफ्यूम बनाने लगे सुमा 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 और यह है मेरे बॉस का नेक्स्ट टर्निंग पॉइंट हाँ, मुझे बता है कि तुम बहुत अच्छे आदमी हो, मुझे लगता है कि हमें कॉफी पीने चलना चाहिए, तुम्हारा क्या खयाल है? तो चलो कॉफी, समझ गये ना? ज्यादा मत सोचिये, इनका नाम सैम है, सैम और उस रात मेरे बॉस को यह समझ में आ गया कि यह प्यार व्यार सब बकवास होता है, और प्यार के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए, उस दिन के बाद से मेरे बॉस की हर रात रंगीन होने लगी, घुलिगन। है आपक मी अने। कॉफ कॉफ क को बाल है, का मधध मने और मेरे के अवाल, ऑवनकाउ hello I'll just come, okay Wow she's gorgeous.... oh really!? no no she is not fat no no she is not fat she has a nice body come on man you can do it hey, tell me when the order is ready, ok? hey, those guys are talking about you come on, you can do it और वागोल गोगों, को टौक पूख अखिर वर यसलिए प्रफोन यह बीटीफ यह वर यह वर्य एंसमुछ वह बड़ु अबने देवा अब वहाँ से कम आब वहाँ यह बागो ग्रपा वहाँ वक hey did you look at him look at him look at him hey we've got her bro did you see that she's his understood yeah go find someone else for yourself go go talk to her come on go talk to her hey beautiful should we go for a coffee what do you say just shut your mouth and get lost you don't like coffee tell me just buzz off okay oh okay okay no this is why i said she is mine go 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 such a dangerous babe i love you more give me more doctor nai kya kaha ma kuch naya nai wahi blood pressure zyada hai shugapak control karna hooga aur kya aap kubhi saaf saaf naii bitaati ya doctor mche dawai dina bant kap karengi jabki mai janti ho mai jaldi hii marni wali ho maa maa maine zindagi me abo2 ba ha hub government on the Other Day the haasa it is a customer me I don't think that treatment Oh no money mm-hmm A SEA Jakubak yes I don't know few days I have Me how can she keep you As each other view like I don't know you I don't know you have a whole plan that I need you see you come on a daily ज़रूर होगी इसी बात का तो डर है कहीं उसके जानने से पहले मुझे कुछ हो गया और मैं तब उसके लिए बहुत मुश्किल होगी मां जिस दिन उसे इतना प्यार करने वाली मिल जाएगी जितना मैं उसे करती हूँ मैं जहन से मर पाऊंगी मुझे उससे बात करनी होगी जल्दी ही करनी होगी किशोर ज़रा जल्दी आ नहीं तो देर हो जाएगी आ रहा हूं सर ए जल्दी करना यार लेट हो रहा है मां हर संड़े हम लौकी क्यों खाते हैं मेरा मतलब हम कुछ नया बना सकते हैं मैं बना दूगा करी, आलू कभरता, मैं शादी से पहले एड़ी में खाना बनाया करता था मां ऐसी बात नहीं है सदाशिवराव को लौकी बहुत पसंद्थी इसलिए हर संडे को खाने में में लौकी बनाया करती हूं ये परमपरा है पर अब तो वो यह है नहीं न क्या मतलब जब तक सदाशिवराव वास्तों में नहीं मर जाते ये परमपरा इसी तरह चलते रहेगी तुम क्या जराइने वहां रख दोगे क्या तुमने लौकी बना ली ये वास्ता में मरना क्या होता है ये चलो अंदर जाओ हलो मैं चलो अंदर मैं मैं सरी आपके लिए आइस क्रिम लाए थे क्यू रहे तो इस भुकड को हर संड्य यहां क्यों लेकर आता है क्या तुम दोनों उसे क्या समझते हो यह तेतरे साथ तेरे घर पर ही रहता है और तू हर संड़य से हहां लेकर आता है अखिर तुम दरों की बीछ में चल क्या रहा है तुझे क्या बजा है, तो यह क्या बलुधा है? अच्छी बात बोलो ना एकुलिए मैग बात बोलू बात बोलू, based on circumstances pointing to the relationship between the two of us you are drawing towards a conclusion of where honestly there is no reality but please believe me madam when I say the relationship between the two of us is purely professional the emotional links towards each other is friendly in nature in fact brotherly it might be just rumors in others mind but it creates problem for my parents who's looking for a match for me on Indian matrimonial sites so when I say I beg you I mean from my heart please ma'am I beg you please ma'am our English isn't so good, I didn't come to school bloody psychopath family किशोर क्या सोच रहा है कुछ नहीं सर सॉल चाहिए तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है अरे मैं तो यह दे रहा हूँ अच्छा तुमने सॉल बोला इनकी बाते मेरी समझ में कभी नहीं आई नहीं मुझे नहीं चाहिए सर सकीदा सैलड देना मुझे कुछ बात करनी है तुस्से देखो एक मा होने के नाते मेरे कुछ फर्ज है जो मुझे पूरे करने है और बेटा होने के नाते तुम्हारा ये फर्ज है कि तुम मेरी बात मानो तुम कब तक ऐसे अकेले रहना चाहते हो बेटा तुम्हें आने वाले दिलों में जल्दी ही शादी करनी होगी आपको शादी करनी होगी सर, इस उम्र में मुर्जाय पौदे को पानी देना बिकार है सर, कोई फाइदा नहीं आप शादी के लिए दबाव नहीं डाल सकती मा, बलकि किसी रिमा बाप को दबाव नहीं डालना चाहिए आपने मुझसे कभी पूछा कि बेटा तुझे मैं जन्र दू या नहीं दू, मुझे बड़ा करना ही एक मा होने के नाते आपका फर्स्त, अब आपको कुछ करने की जरूद नहीं है अरे, जब से पैदा हों थब से स्कूल, कॉलेज, शादी, नौकरी और बच्चे उसके दा हमाने बच्चों कभी ही होगा स्कूल, कॉलेज, शादी, नौकरी और बच्चे यह सर, यह ऐसा ही चलता रहेगा हम, इसलिए मैं शादी नहीं करना चाता और नहीं कभी करूँगा मेरी जिन्दगी अब मेरी जिम्मेदारी है ओ, खुद की जिन्दगी क्या संभालेगा? बाल तक तो नहीं बना पता और तुझे आद है, तु यह कहकर गया था कि तो किसे भी तर है, अपना खयार खुद ही रखना सीख लेगा और तुझे हमारी जरुरत नहीं है, लेकिन क्या हुआ? तेरी जगे साफ सफाई करने के लिए हमें हफते में तीन बार वहाँ जाना पड़ता था और तुझे तो वाशिंग मशीन तक चलानी नहीं आती है जब से तु पैदा हुआ है ना, तेरी सारी जिमिदारी हम लोगों के उपर ही तो है काफी उम्र हो गई है, तेरी शादी अब तक नहीं हुई कोई बात नी बहन, आपसे अपने काम मैं खुद करूँगा लेकिन इसके लिए मैं शादी नहीं करूँगा ये तो तु पिछले 20 सालों से कह रहा है, तुझे हमारी मदद भी नहीं चाहिए इसलिए ये सब झेल रहा है, और हमने हार मान ली, क्योंकि तुझे इस तरह परिशान नहीं देख सकते हमें लगता है कि हमारा भाई इतनी सारी परिशानी आखर छेलेगा कैसे, इसलिए कहते हैं शादी कर ले लेकिन अब नहीं होगा, हाँ, आपको शादी करनी ही होगी, बस तू भी? क्यों नहीं भाईया, मैं भी आपकी शादी देखना चाहती हूँ, आपके बच्चों के साथ खेलने का मौकर नहीं मिलेगा क्या, बस करो, इससे अपने घर के परंपरा के हिसाब से करते हैं, वोटिंग होगी, अब यहीं बाकिर है था, पौर्टगीज है क्या, हिंदी है, क जो चाहता है शादी हो, वो हाथ उपर करे, हो गया फैसला, अब अगले तीन महिने में सैम की शादी हो जानी चाहिए, चाहे कुछ भी कर लो लेकिन मैं शादी नहीं करुआ, अब यह तो हिंदी था, नहीं तो क्या पोचुगीज, जीजस, खाना नहीं छोड़ना चाहिए स माँ अब तो चलागे, आप क्या करेंगे, उसने बात भी कहीं हमारे, चिंता मत करो, मैं जानती ही, उसे कैसे समझाना है, मैं सब कर लोंगी Hi, excuse me, I am here to see my nephew Siddharth, he is in there, okay, thank you so much Siddharth, you are okay? मुझे अपने साथ कबले कर जाओगे जल्दी ले जाओगे Hello, Janani Hey, Avantika Are you busy? No, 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 come in, come in मैं फाइल के बारे में जानना चाहती हूँ, अप्रूफ हो गई क्या? सिद्धू की फाइल अब तक चेक नहीं हुई है, तुम बुरा मत मानना लेकिन शायद अप्रूफ भी नहीं होगी तुम अकेली रहती हो, तुमें smoking की habit है, steady job भी नहीं है, यहाँ तक की bank balance भी नहीं है मैंने बताया था ना, मैं अपनी poems पब्रिश कर वाने की कोशिश कर रही हूँ, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं होगी, trust me अगर नहीं हुई तो वो मेरी बेहन का बेटा है, मेरा उस पर तो हक है ना, उससे मुझे कोई कैसे अलग कर सकता है अवन्तिका, यह इंडिया नहीं है, यहाँ माबाप के मरने के बाद बच्चों की जिम्मेदारी government की होती है और तुम्हें approval लेना ही होगा, भले ही उससे खोन का रिष्टा क्यों नहीं हो, मैं कुछ नहीं कर सकती अडॉप्ट तो मैं करके रहूँगी, तुम्हारी मदद के बिना ही सही बैंक बैलेंस होना चाहिए ना, चल्दी हो जाएगा क्या ये तुम हो, हाई, इस मी लतिका, कल रात हमने फेस्बुक पर चाटिंग की थी मेरा फेस्बुक पर अकाउंट नहीं है, ये चैट करने वाला मैं नहीं हूँ, ये कोई और होगा मेरी फैमिली से नो, वो आप ही थे, आपने कहा था कि तीन महीने में आपकी शादी होने वाली है, फिर मैंने आपको ब्लाशिंग वाला इमोजी देजा था, आपको याद नहीं हूँ, ला दिखा, ला दिखा, मुझे शादी नहीं करनी, लेकिन मैं हानीमून पर जा सकता हूँ, तुम चाह मेरी बॉस की बहने ऐसे मानने वाली नहीं थी, कसंडरा की सारी इंडियन लड़किया उन्होंने बॉस के पास भेज़ दी सारी सारी लड़कियों को रिजेक्ट कर दिया है इसने, हम तुस्से तंग आ चुके हैं, पता नहीं तो कम आलेगा पॉंसी टाइप की लड़की चाहिए तुझे, जब तक इसकी यह बढ़ बढ़ खता हूँ, कैसे निकले, सुनता है कि नहीं, मैं तुससे क्या रही हूँ, पैंसी क्यों मारना, अब आप ही बात करो इसे, इसा क्यों कर रहा है, अब मैंने क्या किया सर, चिंदा मत का, चिंदा मत का, ऊके सर, माजी भी गई उन्होंने गलत कि न 24 लड़किया और एक और थी 25 लड़किया लगता है मेरा स्वेंबर करवा रहे है बिल्कुल सर आप इतने हैंडसम दिखते हो लड़किया आप पर मरती है मतलब कि उनका परस्पेक्टिव है और आपके परस्पेक्टिव से तो इर्रिस्पेक्टिव हो जाएगा ना इसलिए परस्पेक्टिव तो सर माजी आ रहे हैं मा ये क्या कर रहे हूँ मा छोड़ो इसे लाओ मुझे दो आब बढ़ो तो मैं और क्या कर सकती हूँ आप पहले बैठा तुने कहा था कि तुझे बड़ा करना मेरा फर्स था लेकिन तुम मेरा बेटा है मुझे हर वक तेरी चिंता लगी रहती है तेरी बेहने कब तक रहेंगी मा मेरा यकीन करो मैं अपना ख्याल रख लूँगा तेरे बसका बिलकुल भी नहीं है मुझे पता है क्योंकि मैं तेरी मा हूँ देख हर चीज उम्र के रहते हो जानी चाहिए यहां तक कि वो क्या कहते हैं आजकल तुम्हारी वर्जिन तु अभी भी वर्जिन है बिटा मा जां तेत यह वर्जिन है जान सदी है जीवन में मन की शांती ही सबसे बढ़का है। और तन की शांती का क्या? बिना हेजिटेशन की अपनी खुद की मा से इतनी जूट कैसे बोल ले देओ बॉस? इटेक्स गट्स पॉस क्या अपने मेरी निवा.. ए किशोर.. क्या हुआ.. कुछ नहीं माजी.. वह क्या है कि चीटी ने काट लिया बहुत जोर से.. कहा? प्लेस इस नॉट इंपोर्टन पेर इस इंपोर्टन.. अरे बिटा तु देखना जरा दे.. किशोर.. देखा न.. नहीं.. नहीं.. रहने दो.. भीगवान.. बहुत बुरा हुआ.. बिचारा.. अब क्या करेगा ये.. देख सै.. ये बस शादी ही नहीं.. जिन्दगी में इसके बहुत माइने हैं.. तुम लोगों के साथ में बहुत खुश रहती हूं.. लेकिन जब अकेले में जाती हूं तो मेरी.. मेरी आखों से आसू बहने लगते हैं.. तेरे पापा को याद करके.. सै.. अकेलापन क्या होता है ये तुझे नहीं पता.. अकेले रहना भले तुझे अच्छा लगता हो.. लेकिन दीरे दीरे ये अकेलेपन में बदल जाता है.. समझने के कोशिश कर.. तो क्या करेगा जब मैं.. मैं चली जाओंगी.. क्या ये सह पाएगा.. अगर तु मेरे मरने से पहले शादी नहीं करेगा.. तो मैं इसी बात के साथ मरूंगी कि तुझे अकेला है.. मा.. मा.. ऐसा मन बोलो मा.. मा.. क्या हुआ पोस.. मेरी मा को.. मेरी बहुत चिंता है.. वो जड़ा रह कि कहीं मैं.. अखेला ना रह जाओं.. और इसलिए वो मेरी शादी करना चाहती है.. जबकि मैं नहीं करना चाहता.. करेक्ट पोस.. हर आदमी जो डॉक्टर बनना चाहता है.. जरूरी नहीं कि वो पढ़ाई करे.. मैं मा को खुश देखना चाहता हूँ.. लेकिन शादी नहीं करना चाहता.. उन्हें भी समझना चाहिए.. और जिद नहीं करना ही चाहिए.. कुछ करना पड़ेगा.. कुछ लोग हमारी जिन्दगी में अचानक से आ जाते है.. और जब उनके आने का एहसास होता है.. तो जिन्दगी बदल जाती है.. नहीं नहीं नहीं.. प्लीज.. मत आना.. परना मैं खूच जाओंगी.. प्लीज.. नहीं.. प्लीज.. डॉन्ट.. लास्ट टाइम आपको देखना चाहती थी.. मैं इसलिए आपको यहां बुलाया.. अब मेरे पास इसके अलावा कोई चारा नहीं.. आम सॉरी.. प्लीज.. मेरे बाच जो.. ऐसा.. बदो.. एह.. कारी रोक.. बॉस.. गारी रोक.. क्यो बॉस.. नहीं पापा.. प्लीज.. मेरे पास अब कोई चारा नहीं है.. सॉरी.. एह.. लडगी.. रोक जाओ.. क्या गारियो.. एह.. चोड़ो मुझे.. प्लीज.. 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 मारू क्या.. एह.. शांथ.. शांथ.. सॉरी.. प्लीज.. आप चाहते हैं.. कि मैं एक फेमिस अर्खिटेक्ट बनू.. इसलिए मुझे वो कोर्स जॉइन करवाया.. लेकि पहले सैमिस्टर में ही.. मुझे पता चलिया कि.. मुझे इसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है.. मैं पास नहीं हो सकदी बापा.. मुझे बापा.. मेरे सुचाब कोने से पॉण केने से इचाहें.. कि मैं मर जाओ.. नहीं ऐसे बापा.. एक आर्खिटेक्ट से बढ़कर मेरे लिए तुम हो.. तुम मरने जा रही थी.. तुम मेरी जान हो.. मुझे बापा.. देखो.. तुम्हारी मा का फोन है.. कर द्रामा कॉलेज जॉइन कर सको.. और तुने बैंट बजा दी.. चल है.. एक्टिंग.. इसको एक्टिंग कोर्स की जरूरत नहीं है.. अच्छी एक्टर मनेगी.. पहने से एक्ट्रस है.. अलो सर.. इसका ध्यान रटना.. कई फिर से ना कुचा है.. चलो चलते हैं सर.. किशोर.. उस लड़की से एक मस्त आइडिया मिल गया.. क्या बोस.. कॉफी पीते है.. चल चलते है.. ठीक है.. लेकिन कसानर नहीं जाएंगे.. मैं यहां की लड़की से नहीं मिलना चाहता.. कहीं दूर ले चल.. कहीं दूर.. बॉस मुझे जगा पता है.. वहां लेकर चलता हूँ.. लेकिन आपको मेरी मदद करनी होगी बॉस.. हमें एक लड़की फिक्स करनी पड़ेगी.. वो मेरी गल्फरेंट बनने का नाटक करेगी.. और मेरी फैमिली को इंप्रेस करेगी.. मैं वहां के एक वेटरस को जानता हूँ सर.. बहुत सुन्दर है वो.. फिर तो मेरी फैमिली शादी का मौरत.. फिक्स करके ही मानेगी.. मैं वहां महिने में तीन बार जाता हूँ.. सिर्फ उसे.. जी भल के निहारने के लिए सर.. मुझे पुरा कॉन्फिडेंस है.. आप उसे पता ही लोगे.. शादी के कुछ दिनों पहले.. ने.. ने.. शादी के ही दिन.. अपना प्लाइन पहले से सेट होगा.. वह लड़की एक लेटर लिखेगी.. कि मुझे ही शादी नहीं करनी.. और फिर वह गयाब हो जाएगी.. हाँ बिल्कुल सर.. अब मेरी उससे शादी करवा दो.. और उसके गयाब होने के बाद.. मैं सबके सामने देवदास बनने का ऐसा नाटक करूँगा.. कि मेरी फैमली दुबारा शादी करने के लिए नहीं कही.. मुझे आपका स्टाइल पसंद आया.. अगर आप मुझे बूस्ट करेंगे.. तो मेरा कॉन्फिदेंस बढ़ जाएगा.. और आज ही मैं उस लड़की को प्रपोस्ट कर दूँगा.. अद्भूत.. प्रशंस निये.. यहां तक कि महाभारत मिश्री किष्ने भी इसलिष इसा रावा.. कि आपका कॉन्फिदेंस देखकर तो मुझे भी कॉन्फिदेंस आगया है.. मैं भी अप सिंगम बनना चाहता हूँ.. ध्यान द्यान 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 दे.. हाँ.. याँ.. थाई.. oh my god, sir, पहले ही काम पर लग गए one espresso, disposable glass में no coffee, should I get you something else? hey, किशोर, boss hey, किशोर, मुझे यहाँ क्यो लाया है, मुझे कॉफी चाहिए थी you wanna sit? no, I will sit, okay आपके फ्रेंड तो यहाँ पर अकसर आते हैं आपको तो पता है ना, यहाँ कॉफी नहीं मिलती तुम Indian हों क्या? एक किशोर तुम Indian हो? तो प्रॉब्लम क्या है? इंडियन लड़की फर्स टाइम देखी है क्या? तुमारा नाम क्या है? अवंतिका अवंतिका, बहुत ही प्यारा नाम है अगर तुम बुरा न मानों तो क्या मैं एक प्रस्ताव रख सकता हूं? प्रस्ताव? प्रपोसर? रखो, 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 रखो रखो, सर जो मांगोगी वो मिलेगा सिर्फ दौफ आखे के लिए मेरी प्रेमिका वनना हो एक्स्क्यूसमी? एक्स्क्यूसमी? मैं उस तरे का नहीं हूं बदाना, किशोर यस मैम यह परफिक्ट जेंटलमेन इन फेक्ट यह कोल्ड ब्लेड़ वर्जिन हम कहीं और चले खुलकर बात करते हैं बॉस लट में गेट इस स्ट्रेट दो हफतों के लिए आपकी गुल्फरिंड की एक्टिंग करनी पड़ेगी आपकी फैमली को इंप्रेस करना होगा और शादी के दिन ही भाग जाना होगा यह गलत नहीं है गलत नहीं है मैं घर में भी किसी बाहरवाले को नहीं आने देता पर इससे तुम्हें क्या अतलब तुम अपने काम की बात करो तुम बदा तुम्हें क्या चाहिए बाइद वे वाड़ यू थिंक आयाम अहुका अगर हुकर चाहिए हुती तुम्हारे पास नहीं आता अगर मैं हां कहूं तो मुझे क्या मिलेगा तुम्हें बोल दो दो हाफ़ते मतलब चौदा दिन और रोज के दो घंडे सो 28 इंटो 5000 यूरोज पर आवर 140,000 यूरोज क्या कहा एक करोड 35,000 रुपए सर इतने पैसे मुझे देदो ऑपरेशन करवा के मैं लड़की बन जाओंगा पूरे 15,000 यूरोज दूंगा अगर ठीक लगे तो बता देना नहीं तो किशोर तुम्हें घर छोड़ देगा की जरूरत नहीं है मुझे 20,000 25 फाइनल ड्रॉप कर दूंगा मैं यह कर देती हूं लाओ पता नहीं इमली कहा रखी है एक अच्छी खबर सुनानी है दो साल से मैं एक लड़की को प्यार करता हूं तुने अब तक यह बताया क्यों नहीं अब जरूर इससे बताया होगा तुने की नहीं बताया है क्या भाईया आपने मुझे भी नहीं बताया ना मैं तुझे क्यों बताता, तू भी तो मेरे खिलाफ थी, मैंने इसलिए आज तक नहीं बताया, क्योंकि तुम शादी के लिए जित करते, और हम दोनों को थोड़ा वक चाहिए था, लेकिन अब बता रहा हूं, इसका मतलब, दो साल तक बताया क्यों नहीं, लड़की है या फि क्या थी, भी खाना थी बता नहीं, तू जाती है कि लेख भी खिलाज़ा तू अबादी ने, या प्याना बच्छा येए! वाओ! अवणिगा, अवणिगा याणा! याँ, याँ, थिख जल्दी आओ, जल्दी आओ! वहताब वहलो प्रपोजल क्या बात है आपसके लिए सच में कॉंट्रैक्क कर रहे हैं यह रिली विर्ड्यून नहीं दॉट अग्य अग्यूई इस तो यह बात है अन्यूद्ध यह वहाँ वेट अमध जो सम्हा था ना आपका नाम सैम नहीं, सांबा शिवर राओ है? जब मैं पैदा हुआ, तब सांबा शिवर नाम बहुत चलन में था, अब इसे पड़ो और साइन करो सारी, ओके, सांबा शिवर राओ जी, ओके एक मिनिट, फर्स मीटिंग में फैमली ने रिजेक्ट कर दिया, तो पैसे नहीं देंगे, वाट नॉनसेंस, एहसान मानो के मैं उनसे मिल रही हूँ, प्लैन आपका है, आपने मुझे सिलेक्ट किया है, अगर ये प्लैन फेल वो तो मेरी जिम्यदारी नहीं है, आपकी फैमली होगी तो पचावा 60% मैं नहीं दूँगा, अगर ये शर्ट मनजूर है तो बोलो, नहीं तो हमारे ये सौधा कैंसल, कैंसल, बार्गनिंग डिसकेशन नहीं हो पाएगी, क्या कि ये थोड़े से ओल्ड इंडियन मैन है, 1928 बैच के हो, हाँ, ये 1928 बैच वालों के हिंदी त द्धोती पहनते हो, अगर मैं आपके बताए कपड़े पहनने लगी, तो सबको लगेगा कि मैं ड्रामा कर रही हूँ, आपकी फैमली को कैसे इंप्रेस करना है, मुझ पर छोड़ दो, मैं देख लूँगी, हाँ, ठीक है, तुमारी मर्जी, एक मिनट, शीज कॉलिंग, बा मैं एक मारी मित करना पड़े गा हाँ, क्या थेखहे हो, मैं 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 में आप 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 मैं में में आप, आप, मैं आप, आप, मैं, आ आ आ आ mają I know как be but a a ball in your house every आ, I like you अगर ये डील सेट नहीं होगी तो मैं इस बार में जरू सोचूँगी हम सोचेंगी सोचना सोचना आउट हाउस में वेट करना था अंदर क्यों आ गई अच्छे लग रही हूँ यो हमेशा अच्छी लगती हूँ मैं अच्छा है इसका बिल में तुम्हें भीज दूँगी मैं क्यों बरूँगा फिर से लाल करवालू ठीक है बर दूँगा ड्रेस कैसी है क्या बोलते हूँ क्लासी इसके भी पैसे आपको देने है ओके सर डील कैंसिल हो गई ना लेकर क्यों डील ओक्य है क्या तुम्हें मेरे बारे में कुछ चीज़न जाननी होगी नहीं तो काम बिगड़ जाएगा मुझे रफी सहाब के गाने पसंद है क्रिकट में सच्चिन से जादा मुझे द्रवड पसंद है वाट सच्चिन से जादा द्रवड पसंद है तुमसे तो मैं कभी शादी ना करू मुझे बीटल्स भी पसंद है बीटल्स अफकोस आपके जमाने का famous band है अच्छा आप perfume मनाते हैं ना फेवरेट fragrance कौन सी है अगर साच कहूं तो चंदन की और Amazon में मिलने वाला वो एक अगर आपसे कोई यह सवाल करे तो बहुत romanticly बोलना मेरी fragrance आपको पसंद है समझे intelligent हो वो तो मैं हूँ अब आप मेरे बारे में जान दीजिए इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्यों? मेरी फैंबली तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानती अगर वो कुछ पूछेंगे जो मन में आएगा बता दूँ तुम बस हाँ हाँ बोलते रहना समझे जो हुकूम मेरे आका उसे सारे मसाले पता होनी चाहिए बस मा बाकी दही दूद सहम मेरी यह मेर्व एक मिनिट मैं बताती हूँ आप संगीता जी है आप फैमली बिसनेस का फाइनाशल देपार्टमेट देखती हैं आप है संगीता जी राभिसंट और अम यह स्वेता नहीं नहीं से अब आप है स्वर्णा जी के हस्बंट and you must be Sam's darling sister Shweta और आप है Shweta के हस्बंट इंट्रोडक्शन तो अच्छा था पर यह सब कैसे जानती हो तुम Samashiva Rao जी आज की जेनरेशन के पास Facebook नाम की चीज है जिसमें लोगों के बारे में हम सर्च कर सकते हैं बहुत स्वाट है ना सच में मुझे नहीं नगा था Sam का ऐसे लड़की में लेगी अवंतिका यहाँ आओ अवंतिका मा मा क्या that's your mother are you kidding me I'm so sorry auntie I'm so sorry आप इतनी यंग लग रही हो मुझे लगा आप family friend है I'm so sorry कोई बात नहीं बिटा कभी कभी लोगों को लगता है कि मैं इसकी बड़ी बेहन हूं आणटी ऐसा नहीं है बलकि Sam आपका बड़ा भाई लगता है यह पहली बार घर आई है इसे साड़ी तो देनी ही पड़ेगी है ना यह मुझे ऐसे भी अच्छी लगी तो फिर फादू ड्रामा करने की क्या ज़रत बस भाई इसे शादी कर ले और कुछ नहीं अच्छा है मैंनी ट्रडिशनल कपड़े नहीं पहने तुम क्या करती हो बिटी आंटी मैं वैसे तो वेट्रिस का काम करती हूं बट आएम पोएट अपनी फर्स बुक पब्लिश करवाने की कोशिश कर रहे हूं कवीता लिखती है ना इतनी एश डिफरिंस के बाद भी दोनों की जोड़ी कित्ती अच्छी लग रही है चलो भाई की पसंद तो सदर गई तुमारे घरवालों को तो पता है ना तुम दोनों के बारे में मैं इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि तुम दोनों के बीच ओम्र का काफी गैप है मेरे ममी पापा इंडिया में रहते है मैंने लगबग आट नाव सालों से उनसे बात नहीं की तो उन्हें कोई परिशानी तो नहीं होगी ऐसा नहीं है उनके लिए तुम्हें परिशानी हूं इसलिए जब मैं आपकी फैमली को देखती हूं तो परिशानी हूं इसलिए जब से ऐसानी हूं यूं इसलिए जब आट अटे इसलिए जब आटे में इसलिए जब आटे एक बात बताँ हूं पहले मुझे एक confusion था सांग को लेकर, लेकिन ऐसा खाना खा कर लग रहा है कि अब तुम मैं इसी से शादी करूँगी. तुम यहां कभी भी आ सकती हो बेटा, जब भी तुम्हारा दिल करे. मुझे शक है क्या ये तुम्हारे लिए सही होगा या नहीं. मुझे लगता है इस बारे में इसे बात करनी चाहिए. थांक यू आंटी, मुझे यहां आगर बहुत अच्छा लगा, आप सब लोग बहुत स्वीट हो, I had such a lovely time. So? शादी का मोरत निकलवाने की सोच रहा हूंगा? Good. By the way, two hour ten minutes हो गए है, तो third hour का चाहज लगेगा. क्यों? कैसी लगी सबको? बहुत अच्छी! दो हफ्तों में वो इंडिया जाने वाली है, छे महने तक वापस नहीं आएगी, तो इसका मतलब समझे? तो आपको इंडिया जाने वाले हो! साम्वू, अरे, तुमने आइसे कपड़े को पाने है? क्या हुआ? क्या प्रॉब्लम है? तुम्हारी चेस बोट वाली शर्ट ठीक है? मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तुम अच्छी लग रही हो, लेकिन मा तुमसे मिलना चाहती है, पता नहीं क्यों? क्रिड़ काड़ दो मा, क्या बात है? आओ, तुम लाए है हाई भाईया हाई हाई आँटी दरसी है अजी नमस्कार ये क्यों? तुम्हें शादी में एक कुछ पारम पर एक पहनना होगा ना इसे लिए शादी के लिए ट्रडिशनल कपड़े तो तु क्या सूट पहनने वाला है हाँ हाईये स्लीव्स कितनी रखो मैं यहां तक ने ने थोड़ा थोड़ी से लंबी रखे थोड़ी से लंबी रखे वो एक दर्जी है उसे पता है अरे मैं बताऊंगी ना फरक पड़ता है उससे थोड़ा उपर कीजी बहुत बुरी स्मेल यह कैसी स्मेल है मैंने कुछ नहीं किया घर में है क्या नहीं नहीं कहीं और से आ रही है यूशोर तुम ही हो ना हाँ सर बॉस के मामा बड़े अजीब दिखाई दे रहा है आएम किशोर मैं सैम सर का पीए हूँ पीए हो या सीए हो मुझे क्या फरक पड़ता है यह समान को उठाएगा सर क्या पता सर आपका यह समान सर मुझे उठाना पड़ेगा यह स्मेल कैसी है मस्त है ना गुलाब की सुगंद है काफी तेज है लोग दूर से ही पहचान जाते हैं मत लगाओ मेरे बॉस की ना कुद्धे से भी तेज है सुनके देखो ना यह क्या है कार फ्रेशनर है इसकी बहुत जरूरत है भी कितनी गंदी बद्बू है छे छे घर के बने इत्र का कोई जवाब नहीं वैसे सैम का धंदा कैसा चल रहा है यहां पर मक्षियां तो नहीं मार रहा आप सैम की धंदे में क्यों घुस रहा है क्या खा सैम ने तुझे बताय नहीं नहीं इत्र बनाने में मैं अपने गाउं में वर्ड फेमस हूँ उसके सूंगने की ताकत उसे अपनी मां से मिली है पफ्यूम बनाने में मेरे बास का जवाब नहीं है मेरे सामने तेरा बास चीनी कम चाह है पता है तेरे आज के इन पेहूदा पफियूम की वज़े सही हमारा धंदा एकदम ठपड़ चुका है ऐसी क्या खास बात है इनमें एक घंटे भी ये माल नहीं टिकता और डींगें बहुत बड़ी-बड़ी हांकते हैं यह रहा असली पफियूम थोड़ा सा लगाओ किलोमीट तक महगते रहो तुम्हारे बॉस को तो अभी सुम्र में रिटायर्मेंट ले लेनी चाहिए अब शादी करने से कोई फाइदा नहीं सुना जितना पुराना होता होतना महंगा होता है अब तेरी उम्र मैदान में खेलने की नहीं बलकि दर्शक बनकर देखने की है यह लड़की कौन है इसका नाम अवंतिका है यह सैम की मंगेतर है तुम तो बहुत खूबसूरत हो शादी करने के लिए यहीं मिला था तुम्हारी कास्ट ब्रॉडकास्ट बाबा आलम के जमाने के आदमी आज भी कास्ट मैटके हुए हो तुमने तो अभी जमानी में कदम रखा है यह बताओ क्या सच में तुम्हें इस से प्यार है सर सर आप जो कहना चाहते हैं मुझे बताईए बोलिए सर आई विल ट्रंसलेंट आपको इनका एच्ट चाहिए समझ गया समझ गया मुझे फाकर है तुम अभी जमीन से जुड़े हो अच्छा इनकी इंदर पर आपका दिल आ गया है रिगुट सर और मारो मत सर ने कि शोर मुझे पहुची रहें आप घबराईए मत सर तुम मेरे साच लिए कम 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 कहा लेकर जारी हो आप इसे खुली हवा की ज़रुए तो मैं पस अभी लेकर आते हूं चलिए मा यहां पर कुछ तो गड़वड़ है एक तो जंगल में आग उपर से आस्तीन में सांप कैसी बातें कर रहा है इस गर में सांप कहां से आ गया अपना चहरा आइने में देखो समझ जाओगे एक बात बताओ अभी वो लड़की तो तीस की भी नहीं है फिर वो सेम से शादी क्यों कर रही है लगता है माल देखकर फिसल गई बखवास बंकर वो ऐसी वैसी लड़की नहीं है यह क्या जाकर चल्दी तयार हो जा बहुत काम पड़े हैं स्वार्णा बच्चे कहां है बज़ा आएगा इस गर में थंड़क हुई है किशोर बॉस हमारे प्लाइम के अनुसारी सब कुछ हो रहा है ना सब ऐसा ही हो रहा है बॉस आसमन थोड़ा ज्यादा ही नीला लग रहा है उस डिलिवरी भाले का क्या हो ओन टाइम है कोई रुकावट तो नहीं नहीं कोई रुकावट नहीं बॉस इस लुक में आप आज बहुत यह अच्छे लग रहे हैं बॉस यह तु रख मुझा नहीं चाहिए ओं गंगंगन पते नमा बेटा यह चश्मा अधार दो यह हमारी प्रथावे नहीं है बेटा ओम भूर भूवस्वा मेरे साथ मंत्र दोहरा मंत्र ठीक है आप चानू रगिए अधाओ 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 इन पूर आप थेक्ट कहां हो तक पहुंचे क्यों नहीं अरे क्या हुआ यहां मैं रखती हूं बाद में फोन करती हूं क्या हुआ क्या बात है संगीता दिदी यहां हो तो भाया को देखो यकीन नहीं हो रहा ना कि भाया की शादी हो रही है आज कितने अच्छे लग रहे है ना सही कहा तुमने कहें मेरी नज़र लग चे अच्छा लग रहा है ए हमने इसकी फेस्बूक पर प्रोफाइल बनाएं कि ना उस पर यह वाल सलस्क्राइब बाद अच्छी लगई है ना अच्छी फोट आई है उम्म पाइनली घटिंग मैरी टुदए अव हमारी टूबाइब यहां अच्छी फितन अच्छी बेर्टेशा मेरी सैम तुम मेरे साथ ऐसा कैसी कर सथ तो मैं तमसे इशाद को रही तो अब हुआ इसा इशाद को रहा हुआ हुआ है इतनी यह करती आने में कबसे तुम्हारा इंतियुजार कर रहे हैं यहां पर शारी सेर सब कुछ याद है बिल्कुल सर बोलो ज़रा साम शिव राओ के लिए लेटर आया है एमर्जेंसी है मतलब कुछ अर्जेंट ही होगा मुझे तो चल्दी पता नहीं किसने भेजा है बॉस चलिए जरा खोल कर देखते हैं बॉस किसका है बॉस अवंतिका अवंतिका शादी से पहले लव लेटर वाट रोमेंटिक थाट सर बॉस मैं बहुत एक्साइट हो रहा हूं सर अगर लव ल मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती शादी नहीं कर सकती मेरा उद्देश तुम्हारे परिभार के सामने तुम्हारे इंसर्ट करना था यह भी लिखा है सर वो मेरी किसमत पर अज़री कैसा जटका है सर इंप्रेशन मैं आकर तुम मर जाओ यही आशा करती हूं यह भगवार एभनान, एभनान ... वह कैन लेका हाआ इसने अवर्थिखा.. अवर्थिखा माणाम... वेर आर यू रोगी है सर और जूर सो रोगी है वह भनान, आवर्थिखा वह और बज़ चेह तो रहे है अवर्थिखा साथ़ ने काँ करेगा प्यार करना कोई गुदा है क्या मेरा प्यार से भरोसा उठ गया आपने कोई गुदा नहीं किया मैं किसे में भरोसा नहीं कर सकता कभी मत करना बॉस मैं आपेशा कहता था शादी नहीं करूगा शादी नहीं करूगा इस लाइन को बहुत का जोर से बोलिये फिर से पर अब देखिये क्या हो गया यह तो घोर अन्या है बॉस उसने मेरे बॉस को दोखा दिया है यकीन करना थोड़ा मुश्किल है वैसे कहानी फिल्मी होने वाली थी पर यहां गडबड की गंध तो जरूर है बस करिये बॉस यहा हुआ है बस अब इस पहल दो कोई मतलब नहीं है जिन्ने की मेरे बार अब अब इस सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब और आप सब्धी क्यों मार रही हो हमने facebook पर ते ही करदो दिदी जिल ei बांइस मायत Wasकुमारheen बंढगी दिए blindback को अहां मी वहीज अम लॉट इनी हल्पिनी खौए हूं और थि जूंग हो गाल इनुड हां का म्र कॉर कचिवत ? मा गूरो म मा घॉक काढ़ क conven就到 एटिवरीण दिन करो मा, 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 ये सब तुम्हारी वजे से हुआ है, तुम्हारी वजे से इस शी गए टो बीवाइन, डोन फ़री, शी अन्रा उब्सरवेशन, क्या काहा डॉक्टर ने, उन्हें गहरा सद्मा लगा है, कॉमा में जाते जाते बची हैं, पर इस सद्मे की वजे से उन्हें साइमोस्माटिक अटाक आया है, ये कैसे बीमारी है, ये बीमारी थोड़ी सी क्या मुने देख सकते हैं, चलो, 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 मा, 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 अवंतिका, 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 अवंतिका को अवंतिका, ये सब तुमारी वजे से हुआ है, अगर मा को जिन्दा देखना चाहते हो, तो उन्दिका को लेकरा। मुझे कुछ नहीं पता, आस्मान से पाता, आसे कहीं से भी डून करा, उसे लेकिन लेकरा। मुझे मा को सही सलामत देखना है और कुछ नी जाओ और उसे लेकर आओ उसे बिना लियमत आना हाई अर्जिंटली क्यों बुलाया और तुम्हारी शादी कैसे रही मां हॉस्पिटल में है उनो इसी होके मुझे तुम्हारी है जाहिए हाँ बोलो क्या करना है वो बार बार तुम्हारा ही नाम ले रही है मेरे पास एक नया प्लान है हम इस प्लान का दूसरा एडिमेंट बन अब मुझसे यह सब नहीं होगा अवंतिका अवंतिका बात सुनो अरी सुनो तो ओहो यह धोती भी मैं तुम्हें पैसे धूंगा तुम्हें प्रॉब्लम क्या है क्या तुम्हें डर की कहीं तुम्हें मुझसे प्यार नहीं इस बात का डर तुम्हें है मुझे नहीं इस उम और मैं हरी भरी नहीं हूँ ना? मुझे के बतागा? तुम वैसे दिखते थोड़ी हो तो जाओ, अपने लिए कोई हरी भरी धून लो जाओ टैक्सी अवंतिका, सुनो तो मैं तुमे जादा पैसा दूँगा अब आप समझ गाए? मैं विदा कुवारा क्यो हूँ? इसलिए है हाई हे अवंतिका, कम, कम, कम कुंग्राचिलेशन्स सॉरी, मैं तुम्हारी शादी में नहीं आपाई बैठो ना, ये क्या? तुम्हारी शादी के अंगूठी का है? वो शादी कैंसल हो गई कैंसल हो गई? मैंने सुचा था शादी के बाद तुम्हारी एडॉप्शन फाइल आसानी से अप्रूब हो जाएगी इसलिए इंस्पेक्शन आफिसर सा तुम्हारी अपॉंट्मेंट भी फिक्स कर दी है तुमने ऐसा क्यों किया वन देका? पर प्रॉब्लम क्या है? मुझे बैंक बैलेंस दिखाने को कहा था ना? कल ही मेरे अकाउंट में 25,000 यूरो क्रडिट हुए है मेरे पास अब टोटल 37,000 यूरो है इतना तो काफी होना चाहिए ना? नहीं, इतना काफी नहीं है एक्चिली, शादी के दिन ही सैम की मॉम को अटैक आ गया था वो अभी हॉस्पिटल में है वो लोग तो चाहते थे कि शादी हो जाए पर मैंने कहा कि उनकी आशिरवात के बिना मैं शादी नहीं करूँगी इसलिए मैंने सोचा क्यों ना मा के ठीक हो जाने के बाद शादी कर ले इन फैक्ट मैं अल्रड़ी सैम के घर में शिप्ट हो चुकी हूँ प्रैक्टिकली मैं शादी शुदा हूँ आप ये बात इंस्पेक्शन ओफिसर को बता सकती है असल बात तो यही है शोना आपसलूटली ठीक है मैं बात आगे बढ़ादी हूँ ये मैं तम्हारे लिए नहीं कर रहें आँटे के लिए करें बदाओ तुम्हारा नाया प्लान क्या है और कांट्राक्ट चाहिए शुक्रिया तुम देवी हो मैंने तुमसे जो पैसे बढ़ाने की बात की थी न पर मैं तुम्हें पहले जितने ही पैसे दोंगा, चलेगा ना तुम्हारी मां हॉस्पिटल में है और तुम्हें यहां बार्गेनिंग कर रहे हूँ हाव किन यू बी सो हाटलिस ओहो, दयाकी देवी, ऐसा होता तो तुम फ्रीमे मेरे लिए काम करती ओहो, ओहो, रुको, रुको ठीक है, मेरी किस्मत मेरा साथ दे रही है अब मैं तुम्हें प्लान समझाता हूँ उनसे कहना है कि तुमने मुझे माफ कर दिया है और तुम मुझे एक आखरी चांस दे रही हो उसके बाद माफ कुछी दिनों में डिस्चार्ज हो जाएंगी एक बार वो ठीक हो जाएं फिर तुम्हें घर के सारे मेंबर्स के दिल में एक एक करके तुमारे लिए नफरत पैदा करनी होगी तुम्हें उनकी जिंदगी नर्ग से भी पत्तर बनानी होगी उन्हें ये कहने पर मजबूर करना होगा कि सैम अगर तुम्हें अवंतिका चाहिए तो तुम्हें हम सब को भूलना होगा फिर मैं कहूंगा मेरा परिवार ही मेरी दुनिया है और मैं अपने परिवार के लिए अपने प्यार की कुरबानी दे दूँगा फिर मेरे प्लाइन की हापी एंडिंग हो जाएगी कैसा लगा? एकदम वाहिया तुम्हें पता है? मेरे पास ना एक बड़ी आइडिया है इस बार हम तुम्हारा घर छोड़ कर कहीं और रहेंगे एक्स्ट्रा बेडरूम ले लेंगे और हाँ, रेंट मैं नहीं दूँगे पर क्यों? हमारा अलग रहने का आइडिया इन्हें पसंद नहीं आएगा इन्हें अनकम्फ़टबल फील होगा इट विल बिल्ट प्रेशर जल्दी मुझसे नफरत करने लगेंगे क्या कह रही हूँ? इसा नहीं हो सकता अपने घर में बाहरी लोगों का आना पसंद नहीं करता सिवाए उनके जो सुबह होते ही वापस घर चली जाती है मेरे पास नहीं रहती तुमारा ये साथ रहने का आइडिया पिल्कुल पक्वास है ओकी, सामू वेड़़़़़़़़़़़़़़़़़ उकी, फाइन है चलो, हास्पिटल चलते है हम मा? आंठी? अँँआ अवन्तिका मैं यह हूँ माँ अवन्तिका को पसंद करने लगी मुझे नहीं पता अवन्तिका को घर लाना ठीक रहे गा यह नहीं रहेगा धीरे दीरे कहीं मैं अब कुछ पीने की जरूते कीं आपने काम की बात की घर 상황 वैसे भी पीने के लिए वजय की जरूत नहीं होती लेकिन दो चार पैक्ज आपका दिमाग अबर का नहीं होने वाला और तू मुझे यहां लेकर आगे अरे बॉस एक बार तो आईए ना, आपकी आग बुझ जाएगी, देखिए, देखिए सरा, तू जा और जाकर उनकी साथ भरता त्यम कर, आप यहां पर बैठिए, बैठ जाएगे, तू को जा रहे? बस एक मिनट में, मैं अभी आता हूँ, आप बैठे रेगे, जादी आना, हाँ, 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 हालो साम, किछ और, ये सैम का बरता हो कुछ बदलते हैं, या रहा है, दीजी, अवंते का होस्पिटल आई थी, भाया उसे लेकर आए थे, मा को होश आ गया, उन्होंने उसे बात भी की, क्या, स्विच में, क्या बात है, सुनकर चैन मिला, ये तो बहुत अच्छी ख़बर है, वैसे सैम अवंतिका को वापस ले आए, ये तो ठीक है, पर ये बात बनी कैसे, ये जाना ज़रूरी नहीं है मामा, वो वापस आगए ये बहुत है, पता नहीं कि वो मुझे शक हो रहा है, हो सकता है, वो सिर्फ दीदी को देखने आई हो, हमें नहीं पता उसने सैम को माफ किया भी या नहीं, अब जिसने उसे धोखा दिया, अगर उसने उसे माफ कर दिया, तो कुछ भी हो सकता है, दाल में कुछ तो काला है, कहीं पूरी दाल ही तो काली नहीं, इस वक्त दीदी का फोन हालो मैडम है किशुर कहा हूं तुब लोग से बात करा हूं मेरी मैं उन्हें लेकर आता हो ना नहीं बस इतना बताओ तुम दूरा भी का हूं ठीक लोकेशन भीजता हूं हां भी भीज रहा हूं भीज दिया ओके लेडीज और शक शिट लोकेशन पर दीदी का फोन आया था उसने मुझे भी कॉल किया था पर मैंने कट कर दिया अगलती से मैंने यहां की लोकेशन उनको भीजती सर क्या यह नंबर का गड़ा यू तुम्हे हूं सर आई अप दीदी हैं माफ कर दीजे हमें जाने दीजे यह जो अला मुखी अंवने अपने एक ने तो ने हम प्रूण चरार आई लूगो धाला करता देखा यह बात तो इन दू और अब्रें को इने तो तो रह जार आज कॉर्णत नहीं जैन नहीं सब्ड़िये नहीं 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 नीचे है वहाँ चरो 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 पकड़ा गया ज्यादा मासूम बनने की जरूवत नहीं है किशोर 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 क्या मुसीबत हो गई यह चरो आजाओ चरो भी अरे भापरें यह लोग यहां प्रेक के लिए नहीं लेक के लिए आए इतकी ती नहीं दे खुकु necesूर सी पिज़ हो यह क्या भावस आगो और तुमैंने को तो तक वह देदी ये सब प्यार की वज़े से हुआ है ये लड़की जो डांस कर रही है कि शोर इसे प्यार करता है कॉनसी कॉन है वो लड़की तौम चाहते है यह पता दीजिए वह वह ली उसे मैं प्यार करता हूं हँ है क्या बढ़की वह उसे समझाने आए थे कि वह ये सब छोड़कर हमारे परीबार का हिस्सा बने उच्छे कुछ समझ में नियारा में जा रही है ल्या बाई कर रहा है मैं तुसे बहुत करने आए तो जल एव पाई तीरी तो चल लिए सबढ़िए क्या कर रही हैयारा थ बता नहीं कहां रहे गें रहे कि अपर वाले बीटीफुल कहां है यह सार अचात्र गुका थो New iPhone ए goofy गुल नाक स्कात्र नुव्ट लोना सुष युबू इव जैक हे झाओ हे लिए पिए झाओ वाट वाव हør वाओ भाव स्वें ? साइचे आ absolument उप लियल आ वयल इप粵 सच सच बताओ अवंतिकार ने तुम्हें माफ किया वो शादिक लेते यार है पता नहीं सोड़ना मैंने उससे पूछा नहीं मैं बस मा के घर आने के इंतजार कर रहा हूँ मा को खर ले जाओ चलिए मा अराम से तुमने हमारी बहुत मदद की है हमें बड़े खुशी है कि तुमने सैम को एक और मौका दिया कोई बात नहीं मेरी जब भी ज़रूत पड़ेगी मैं आजामगी इतना ओर एक्टिंग करने की ज़रूत नहीं मेरी मा की तवियत खराब है तुमारी मा की नहीं चिल आम जस्ट वोर्मिंग अप मुझे इस सैम पर भरोसा नहीं है साम को एक और चांस देने से पहले मुझे इस पर 24 7 नजर रखनी होगी तो कल से मैं इसके घर में शिफ्ट हो रही हूं चलेगा ना कि आपको एक्राई थे, एक व्यर्मिंग इसा बगवास आइडिय को मान जसे कही शादी से पहले एक साहत रहना हमारी संस्कृति नहीं है जब नंग मुझ रखो फेस्बूक ने हमें हमें तुमारी सारी संस्कृति के बारे हम बता दिया है वो सारी फोटोज फेक थी उन पर येकिन मत करो फोल्डा सब ठीक है यह भी रखो यह भी रखो यह भी रखो चल्ब चल्लें बाइ और भी रखो चल्लो तुम्हें मैं बाद में देखुँगा ज़रा रुको अवंतिका यहां आ चुकी है उन दोनों को कुछ वक तके लेने दो लेकिन आपकी बात समझ में नहीं आई मैडम बेवकूफ इसका मतलब क्या कहते हैं उसे प्राइवसी प्राइवसी चाहिए उने प्राइवसी मैं आउट हाउस में शिफ्ट हो जाऊंगा फुल प्राइवसी मिलेगी सबसे इस अबढ़े हो सब्सें वेलेगी जोन आउट हो जोना अबढ़ एक कर अबढ़े हो सब्सें सबसें ऑङ हम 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 हुआ है अँझ अँझ है अँझ अँझ है नो श्मोकिंग व वा वाट थे है साम, तुम्हें पता है वो सिविक किती महगी थी, तुम्हें उसे चूपएगा, उससे पैसे भी दिना पड़ेगा तुम्हें, अपना मूब बंद रखो, इसलिए मैं लोगों से अपनी रफरत करता हूँ, ये जगे कोई बार नहीं है, उत्रो, उत्रो, अब यहां के नियम यहां का एक भी समान इधर से उधर नहीं होना चाहिए, यहांपर धूम्रपान, मध्यपान, ऐसा कोई भी पान करने की अनुम्हें, नहीं है, मेरी नाकुoles से भी से तेज है, मैं कुछ भी सूम सकता हूँ, तुम यहां परफ्यूम भी मेरी अनुम्हें बेना नहीं लगा सक चिल, सम्भू सर, नेक्स टाइम बाहर जा के स्मोक कर लोंगी, वैसे भी मैं पर्फियम डियोडरन यूज नहीं करती, जूट, जूट बोल रही हूं, तुम्हारे पास से तो खुश्बू आ रही है, ये मेरी नाच्रिल फ्रेग्रिंस है, नामुम्किन, तो ठीक है, मत मानो, वैसे भी तुम्हें इस चीज़ों थे अतना लदाव को है, हटो, वियोडो, ये मेरी OCD है, इसके बारे में तुम्हे समझाने की, मुझे कोई ज़रोत नहीं है, क्या, सैंबू जी, you know you're really funny, right, actually तुम आके ले रहने ही लायक हो, कोई तुम्हारे साथ रह भी नहीं सकता, ये क्या क्या हो, जीए, क्या क।वी समझाने धुम्हे हुआ हो, नहीं सकता शना चीए, झाले की बाने है, रहसंपाने हुआ ह tuta? क्या परल्वे से साय कोईता है? आँ झांटिका? आँ झांटिका? बूर्णिंग। बूर्निंग। वड्यूव। यूविज खुए। यूविट्रिय। यूविज। कैसे यूव। बोलो , क्या चाहिए तुम्हे। गुडाफ्टरून अवंटिका। मैं यहां कल रात के लिए तुमसे माफी मांगने आया हूँ। मेरा वह मतलब नहीं था तो फिर बोलो क्या सॉरी इसके पच्छात आपके लिए क्या मैं तुम्हें डिनर बर ले जा सकता हूं जहां सिर्फ हम दोनों जहां शेफ सिर्फ तुम्हारी पसंद का खाना बनाए देखती हूं मेरा क्या मूट बनता है इसके पैसे देना मुझे लगा था हम किसी महंगे रेस्टराउंट जाने वाले हैं पर मुझे तो पता ही नहीं था कि सैम मखी चूस है अवंतिका ये पहली बार है जो मैं किसी के लिए खाना बना रहा हूं इसी का तो मुझे डर है आजाओ गर्मा गरम और लजीज खाना रढ़िये इसे गरम खाओ तो ही अच्छा लगता है अगर बुरा लगे तो मुझे माफ कर देना और यहाल कि सोफे पर आराम से बैट कर टीवी देखते हुए खाएं हम पहले यहां खा लेते हैं फिर सौफे पर बैठ कर टीवी देखेंगे यह अच्छा ऊप्शन रहेगा नहीं ओके मिस्टर ओसी डी सर अच्छे बच्चों की तरह हम यही पर बैट कर खा दे हैं ठीक है चेर्स चेर्स यह लो ब्रेड थेंक यू सुनो अवंति का मैं तुम्हारे बारे में ज्यादा जानता नहीं कुछ अपने बारे में बताओ ना मैडम आराम से मैं हेदरबाद में पैदा हुई थी जब मैं साथ साल की थी तो अपने मामा पापा दीदी के साथ यहां शिफ्ट हो गई उसके एक साल बाद अमायरा का जनम हुआ मतलब तुम घर में मंजली बैन हो अनन्या दीदी देट साल पहले कार अक्सिडेंट में उनकी और उनके हस्बेन की मौत हो गई है भागवान आम सारी इस ओके बट अमायरा वो जली मेरी जान है माई बेबी इस माई एवरिटिंग उसके बाद मैंने कॉलिज जॉइन कर लिया फर्स्ट यह में अमित नाम के लड़की से मुझे प्यार हो गया घरवालों को वो पसद नही यही कि वो लड़का मेरे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है सेंकिन येर में मैं अमित के साथ लिजबन भाग गई इससे मेरे पेरेंट्स को बहुत दुख हुआ और वो अमायरा के साथ इंडिया चले गए उन्होंने फिर कभी मुझ से बात नहीं की उन्हें ये भी नहीं पता कि मैं जिन्दा हूँ या नहीं पर कभी-गभी अमायरा से बात होती है अमित के बारे में उनकी राय सही थी मेरा और अमित का साथ कुछ ही पलका था उसके तीन साथ बाद में वापस पोड़ चुकल आ गई इसी वज़ा से मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हुई और मैं एक वेटरिस बन गई तो मैंने लगता कि तुम्हें अपने मुमी पापा के पास वापा जाना चाहिए मैं अमित के साथ उनकी मर्जी के बिना भागी थी अब वापस नहीं जा सकते अब फैसला करने का हग मुझे नहीं उन्हें है होपफुली समडी मिस्सटेब अमाइरा हम घो का मोबाइल है यहां इसका नेट्वर्क प्रोब्लम है तो मेरा फोन यूज कर लो यह बेबी मैं हूँ यह किसका नंबर है यह मेरे रूम्मेट का नंबर है इसे भी सेब कर लो एमर्जंसी में इस पर कॉल कर सकती हो रूम्मेट बताया था ना सामब शिवर राओ के बारे में जिसके साथ मैं टेंपररी रूम शेयर कर रही हूँ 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 I'm so sorry I'm so sorry मैं टिशु लेकर आदी हो और से साफ कर देती हो चिल अवंतिका वेरी वेरी हॉट ओल्डर मैन को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हें पता है कि मैं कितना हॉट हूँ पर मैं कितना घुल हूँ ये नहीं पता वे अहीं, ऑई अवे लावाज ये अीन हो असक्त बा assessments मैं ये वे बुदे है उसे हो जए नहीं को बाहे आव़ता है वे जह एन्या हो ऑनादी उन्हाँ नाइस बाइसेप्स तुम्हें कसरत करनी चाहिए हारी बड़ी लड़कियां जो बसंदे तुम्हे चलो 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 रुप क्यों गए चलो ठीक से करो वान कमान हार्डरइड ओके सांबू ये तो बता अगला प्लान क्या है सारा प्लान बनाया जा चुका है रेमोट देना हमारी पहरी टागेट होगी मेरी बहन श्वेता मुझे नहीं पता श्वेता अरे मुझे कैसे पता होगा तुमने मुझे डाइपर समालने को कहा था पता नहीं कहां चलो चलो तुम्हारे पास कोई और काम नहीं है हमेशा घर में ही रहते ओ और क्या करूं मैं ये सोच कर आया था कि शादी के बाद मैं विदेश में रहूंगा जब यहां आया तब पता चला कि मुझे यां बच्चों के डाइपर बदलने के लिए लाया है इस घर में पैंट तुम नहीं ये पैंटी है तुम तो जान बूच कर कुए में कूद गए तुम्हारी जिन्दे की तो नर्क बन चुकी है मुझे तुम पर दया आ रही है हमारी तूसरी शिकार होगी संगीता बहुत अच्छा लगा है बेटा ये एस्टाइल बहुत बुरी लग रही है नहीं बेटा स्कूल के लिए परफेक्ट है एवन्थिका फेक्ट अच्छी लग रही है इतनी वहियाद है मुझे भी वेश्टाइल बिलकुल नहीं अच्छी लगी पर मामी मेरी बात ही नहीं तुम्हारी मामी तो बेवकूफ है अगर तुमने इनकी बात सुनी तो ये देखो तो अब मैं तुम्हें स्टाइल दिखाते हूँ हाँ चीक है मैं दिखाओ इसे कट कर ले क्या अवन दिखाने है सखी वो खुट को समझती क्या है यह तो सा सर बत्तमीजी है मैं अभी उसे फोन करता हूँ और तुरंट उसे ब्रेक अप करने के लिए भोलता हूँ अपना मुह बंद रखो इतनी बड़ी बात भी नहीं है पर मेरे लिए वो समझती क्या है अभी वो परिशान है परिशान वो नहीं है संगीता परिशान मैं हूँ वो मेरे परिवार की बिजदी करें और मैं देखता रहूँ कभी नहीं अब छूट भी करो वो लड़की यह तुम्हारे लेनी आई है मा के लिए आई है दया कर रही है हम पर और कोई लड़की होती ना तो तुम्हारे हड़ी पस लिए कर देती समझे तुम मेरी बात सुनो वैसे भी तुम्हारे पास कुछ चीज़ हमें बचाए अब मेरा मतलब है तुम्हें जल्दी कुछ करना चाहिए ना हमारी बात मान जाओ सवारन अर तेरी बारी है पर पहले आवंदी का का होख है पर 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 रहे आवंदी का का है इतनी साही कंदूस लगता है आप सेंचुरी मारने वाली है तुमने मेरे फेस पर लगा ना आप चलो खाओ लो आंटी आपकी बच्चों की उम्रू दिखकर लगता है कि आपकी टिकट जल्दी कटने वाली है हां कॉमा की बाद आप पर फुल स्टॉप लगना जी है हां कहीं आप अमर होकर तो नहीं आई है ना ऐसा लगता नहीं कि आप ज़्यादा दिन टिकेंगे अब अब अन्तिका ये तरीका तुमना मां से बात करने का ए शांत हो जाओ ठीक ही तो कह रही है सभी कहते हैं मेरी जीवन रिखा बहुत नंबी है सज बोलने के लिए हिम्मत होनी चा कहीं नहीं जाओंगी यहीं हो मेरी यह आइडिया तो फ्लॉप हो गया तुम्हारी बत्तमीजी परवी इन लोगों को तुम देवी नजर आ रही है कोई बात नहीं साम मेरे पास भी कमीनेपन का सर्टिफिकेट है अब मैं इसे अपना ए सर्टिफिकेट दिखाती हूँ मत करो सर शुप काम में उंगली करना अच्छी बात नहीं होती लेकिन मैंने तो भोड़ दिया प्लड़ी साइको फैमली हाँ यू लुक वेरी सेक्सी तोड़ ना अच्छा मजा कर रही हो मैं सेक्सी नहीं दिखती ये ड्रेस मेरे हस्बन ने मेरे बादे पर गिफ्ट की थी मुझे लगा ये पकवास है पर अब अच्छी लग रही है मुझ पर अच्छी नहीं बहुत जदा हॉट लग रहे हो यह कौन सा पर्फ्यूम है? वह ही है, पुरानी वाली मैंने श्वेदा को नया वाला दिलाए था लेकिन उसने मुझे नहीं बताया सही बात जोड़ा रुको ना कौहाँ ना आए अरे, अरे छोड़ा अरे जा करें, यो सब देख रहे हैं ओए, थैंक यू अरे लेकिन बात क्या है क्या, तुमने सोड़ना को किस किया उसकी तो आलत खराब होगी होगी तुमने देखा नहीं, अपने हास्बेट को बेडरूमें लेकर गई उसके बाद क्या हुआ ए, साल चलो ओके, तुम चलो, मुझे ज़रूरी काम है थोड़ा लेट होगा, चलेगा ना दो रास्ते में हैं, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ अरे, किस? किस? इधार आना लाइफ में रोमैंस नहीं, और नाम की शुरूरात में किस? किशोर बोला करो, बाथरूम वहाँ पर जल्दी चलिजाओ आफ तो सुन मुझे रोल पेपर चाहिए, थोड़ा अरज़ंट है रोल पेपर हो या पेपर रोल हो, क्या फर्क पड़ता है , काम तो एक ही करता है अरे यार, ये मतलब नहीं है, मैं सुट्टा की बात कर रहा था सुट्टा मतला क्या चीज? अरे, सुट्टा नहीं जाबता नहीं गाजा मज़ेगा What the hell is this, sir? यह आपने खरीदा है? मैं इसे भला क्यों खरीदूँगा? मैं इसे अपने गाउं से लाया हूँ मतला फ्लाइट से? वहां की सिक्योटी ने आपको पकड़ा नहीं अरे, मैं इसे चट्डी में छुपा के लाया हूँ यह पूरी तरह से इलीगल है, sir इसके लिए आप अरेस्ट भी हो सकते हो, sir यह आप एंटी सुचल और एंटी नेशनल हरकती कर रहे हो ठीरी बोलना, ठीरी बोल एक हफते से मैंने सुट्टा नहीं मारा, कोई कोणा डोड़ कर सुट्टा मारने में क्या बुराई है कहीं किसी ने आपको पकड़ लिया, तो क्या अच्छा लग रहा, sir, आप खुद सोचिए इसके अंदर जाते ही, हम जननत की सैर पर निकल जाएंगे नो, sir, I will not allow this, you will have to be silent, just be silent, silence, I said silent, I will not listen this, oh my god, please save this family from this illegal intruders, किशोर, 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 अब जाकर पंची आजाद हुआ है, अब इसे उडान बनी है, पर इसका क्या मतलब हुआ, तूने देखा, हाँ देखा, अब देखना, अब देखना, यह अच्छा आसन है, meditation is the solution for every headache, रास्ता, एक इशोर, तो यहाँ क्या कर रहा है, चकल गया सब कर देखा, यह घर में इतना धुआ क्यों फेला रखा है, दम घुट रहा है, किशोर, क्या कर रहा है, हाँ, I don't know, but it's crazy, मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा है, मैं सब कुछ भूल गया हूँ, अरे, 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 ओ, जस्टिं टिंबर भाई, तो वो क्यों रहा है, भाई, मुझे याद नहीं है, तो पर किस बात के लिए रो रहा है, जो भूल गया, उसे याद कर रहा हूँ, तुने बहुत अच्छा किया, किशोर जो इसे जला दिया, सभी को जन्नत की सेर करा दी, वैसे ये सैन कहां पर है, उसके प्लान के बारे में मुझे कुछ पता नहीं चल रहा, क्या रहे मैश, तो हमेशा मेरे बेटे के पीछे क्यों पड़ा रहता है, मैं कुछ नहीं करूंगा, सत्तिकी हमेशा जीत होती है, समझी दी जी, मुझे ये कहते हूँ, शर्म न पुरा नहीं लगा, वो बहुत अच्छी लड़की है, बहुत अच्छी लड़की है, वो सैम की दीवानी हो गई है, पर उसकी दीवानी उसके परताब से मैश क्यों नहीं हो रही है, उसकी बात का आपने जवाब क्यों नहीं दिया, अच्छा दीदी, मैं एक बात पूछू पूछ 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 वो सैम को लेकर चली गई पर भी आपको कभी अकेला मैसूस नहीं हुआ मैं अरे उसे अपने सिर पर ऐसे ज्यादा चड़ने मत दीजिए दी अगर आप ऐसा ही सहती रही ना तो वह आपके बेटे को ही आपसे छीन लेगी फिर आप क्या करेंगी तब कैसा लेगे आपको कभी सोचा है इस बाइरे में हाँ एक किशूर जाकर क्यास कर देना ऐसे क्यों खड़ा है लग रहा है जैसे कोई छेमिया अपने कस्टुमर का इंतिजार कर रही है जाना हां मुझे कुछ याद आ रहा है रौफल आ नीड़ टूटू दलू क्या गा तैंक आ खाली करने है अ दो आखर मैं यहां पर आया क्यों हूँ कुछ याद नहीं आ रहा रहा है और लुग यह कंद आज़ो त्रीके मैं ही आता हूं शर्माने से कुछ नहीं होगा है मुझे मारे गटू यह बगवान, इसकी आंखे इतनी लाल क्यों है, लगता है इसे जूर से लगी हुई है, ब्रडी डाक फैलो, मुझे हुशियार रहना पड़ेगा, सॉरी सर, पहले आप जाईए, मैं बाद में आऊँगा सर, मैंने सॉरी बोला ना सर, कुछ तो बोलिये ना सर, जब मैं बोलू मैं एक नंबर करने ही तो आया हूँ, हाँ मैरा, हलो, मैंने अभी तेरा मैसिज पढ़ा, तो अमित से मिलने क्यों गई है, तेरा दिमाद को चीक है, आई यो क्रेजी, रिलाक्स, रिलाक्स किदो, इस नोट लाइक आई वां तो मीट है, मेरे कुछ जॉइन अकाउंट अभी भी उसके साथ है, उसने मुझे बताया कि वो अभी लिस्बन में है, और वो मेरे पैसे लोटाना चाहता है, बस वही लेने जा रही हूँ, लिसन, लिसन, तुम्हीं ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, अभी कि अभी घर आ जाओ, अमाइरा, प्लीज, मैं नहीं चाहती, तुम्हसे दुबारा मिलो, अच्छा, मैं बाद में बात करती हूँ, अभी बाहते लिए, अभी बाहते लिए, अभी अमाइरा, लिसन, बस, ऐसी फॉरमल हेलो करोगी, अभी नहीं लगाओगी, दिल में पयार बचाने शायद लेकिन, यार तो आज भी हूना तेरा, कम अमित हरे कम ना बाबा आमित गाइस कुड यू प्लीज शो मैं प्लीज प्लीज गोएड इप लुक्स लाइक शीज एक्स कल्फरें अमित मेरे पैसे दो मुझे जाना है बैठो ना यार इतने सालों बाद मिले हैं दो चार बातें दो कर लें तुम्हारे पैसे हैं दे दूंगा मैं बदल गया हूं यार कि मुझे की यह शाथ कि वहार ने किया है तुम्हें से वात कने के लिए क्यों भीज दिए मैं समझा ने तुम्हें नहीं पता वो क्या कर सकता है तुम्हें पता है उसके साथ क्या किया था नहीं अमित आ डूंट वोन टॉक बार्ट पास्ट सी तुम जरा भी नहीं बदली अमित इतने सालों बाद हम मिल रहे हैं लेकिन तुम जब से आयो तब से ही साला फोन बज़े ही जा रहा है अमित गिमी माई फोन अरे छिल यार नहीं दूंगा फोन ही तो है and now let's have a conversation Amit, don't be ridiculous, give me my phone, मैं तुम से बात करे हूं, मेरा फोन दो I'm being ridiculous, really? अपनी एक्स गर्फरेंड से मिलने नहीं था सुचा बिना किसे डिस्टरबंस के बातचीत करेंगे I was being so sweet to you, I even offered you to pick you up, but you refused Wow Amit, you know what, मुझे अब जाना चाहिए Just give me my phone and I leave Just because I didn't let you talk to this, this Samhashiv Rao Why are you talking to me, why are you here? Hey Gmit, is this the guy you're seeing these days? Come on, tell me, tell me Sir, you need to keep your voice down No, I won't keep my voice down No, sir, please I paid you good money and I will talk to my girlfriend This is a restaurant, you are not supposed to create any nonsense Please, shut up Please, what? Stop, Amit Sir, if you don't lower your voice, I need to call the cops Please, call the cops Just give me my phone and I'll leave you Food for you I'm telling you, please If anyone of you guys touch me, I'll break your face Just take this man out Huh? Uh Uh Sam Sam, तुम यहां कैसे आए? मुझे पुछ नहीं हुआ तरवास इसे टकरा गए चलो गार चलो Sam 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 please Sam Sam please Sam Sam No, I am sad you I won't go anywhere I won't go anywhere Don't vote any nonsense at our place Silent please Understand तो यह है तेरा संभाशिवरा अरे पापरे अरे मैंने तु सुचा था कोई जवान लॉंडा होगा यह तु आदा बुठा निकला रे Sam Sam please Please रेने तुसा मारो जी मारो जी ने ने प्लीज साब प्रहे दो मारो इस कमीने को Sam please मारो इस कमीने को मारो ज कमीन specifically कीरी बाम काि मारो जीख से का ठाए सुचा प्रणा मारो जीख यह रगो, तो आने परसे. तुमे तरी मडी बेवकूफ। अगर कोई तुमे दुमे दुबारा मारे, तो उस कास सिर्प होड़ेना, या फिर मुझसे कैना, मैं तुमारी साथू। क्या करे हो? सीट बेल्ट। कोई असा कर भी कैसे सकता है? उसकी हिम्मत कैसे हुई? तुम एक हिम्मती लडगी हो, वैसे तुम इतनी बड़ी-बड़ी बातें करती हो, महीं ठोक देना चेदर से साले को. इस गमीने को बोलो बोलो एक बार फिर से बोल के बता ना तुम्हे यह सब मजाक लगर कुछ नहीं पर्फियूम बना रहा हूं पर मेरे क्लाइंट्स है कि हमेशा रिजेक्ट कर देते पर इस बार मैंने जो पर्फियूम बनाया है उन्हें बट पसंद है तुम देखोगी तुमारी मैक कैसा लगा कैसा लगा कल हमारा एग्रीमेंट खत्म होने वाला है आज तुम्हें सभी से जगड़ा करके सब खत्म करना है फिर तुम कहीं भी जा सकती हो क्या हुआ बॉस आपने यहां पर बुलाया मैं अब अकेले नहीं रहना चाहिए यह आपको मुझसे नहीं किसी और से कहना चाहिए बॉस अवंतिका है ना मुझे नहीं पता है बॉस कि आपको एसास हुआ है या नहीं यू आरे लव आप उसे कहते क्यों नहीं बॉस यह तो क्या कह रहा है मेरी उम्र देख और अवंतिका की उम्र देख आपको और लड़कियों के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉस तो फिर अब क्या प्रॉब्लम हो गई तो समझा नहीं यह लड़की उन लड़कियों से अलग है वो सब आने जाने वाली थी मैं उन लड़कियों के लिए कभी सीरियस नहीं हुआ पर यह लड़की सबसे अलग है मैं यही सोचता था कि मैं हमेशा अकेला ही रहूँगा पर जब से अवंतिका मेरी जिंदगी में आई है उसकी हासी, उसका बोलना, उसका खुस्सा मैं अवंतिका को कभी भोल नहीं पाँगा मैं जानता हूँ मैं उससे कुछ नहीं कह पाँगा मुझे डर है माने एक बार मुझे से कहा था कि हर चीज़ का एक सही वक्त और सही उम्र होती है बिटा पर उस वक्त मैं नहीं सब्जा कि जिंदगी के सही माइने क्या होते है यह बहुत खुबसूरत है पर अब जाके मुझे हैसास हुआ कि बहुत देर हो चुकी है अगर आप मैं अवन्तिका से अपने दिल की बात कहूँ यह एक खुदगर्जी होगी कैसी खुदगर्जी बोसूरत आपको लगता कि उम्र भीच में आ रही है कभी आपने उससे पूछा क्या एक बार वो नादानी में गलती कर चुकी है मैंने चाहता कि यह गलती उससे दुबारा हो अवन्तिका के लिए ही अच्छा होगा कि मैं उससे दूर चला जाओ क्योंकि अब कुछ बुरा हुआ तो वो बर्दाश्ट नहीं कर पाएगी देदी, आपके बेटे को तो अपने और पराय से कोई मतलब नहीं है पर आप हमेशा अपनों के लिए ही जीती आई है मुझे अब सिर्फ इसी बात का डर है वैसे कुछ भी हो पर मैं हमेशा आपके साथ ही हूँ ए ऐसी बाते क्यों कर रहा है जब भी बुलाओंगी तुझी दोड़ कर आना पड़ेगा देदी का ख्याल रखना नमस्ते मामा अब मैं चलता हूँ वो चल दिया जाएगा अवंतिका जैसी बात हुई थी तुवारा फाइनल चेक रेडी है काम पूरा होते मिल जाएगा गुड डून वरे आज सारा खेल खत्म हो जाएगा अरे अवंतिका खाना अच्छा बना है अवंतिका को आने दो माम आपको कुछ चाहिए माम आपको कुछ चाहिए कर दो कर दो कर दो कर दो माम आपको गोभी के पराठे तु अवंतिका को दो बेठा अवंतिका गोभी के पराठे क्या हुआ अवंतिका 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 क्या हुआ नहीं चाहिए खालो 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 क्या लगा रखा है हां हर रोज बस यही खाते हो क्या एक ही चीज हर रोज बात यह है सैम के पापा को गोभी के पराठे बहुत पसंद थे वो हर संड़े गोभी के पराठे ही खाते थे उनके जाने के बाद हम उनकी यात में हर संड़े गोभी के पराठे ही बनाया करते है किसी होरर सुनकी कहानी लग रही है यह वो तो मर चुके हैं आप हमें क्यों टॉचर कर रही हो मुझे लगता है आपने दिन रात उन्हें यही एक चीज खिला-खिला कर मार डाला और आप मुझे भी मारना चाहते हो स्टुपिड पीपल प्लड़ी सेंटिमेंट्स मुझे लगता है इनके मरने के बाद यही टॉचर हम सब की साथ भी होगा वह तहेल हुआ हुआ तुम्हें कुछ कहना है बताओ मुझे तुम्हारी परवरिश में मैंने कहां गल्दी कर दी बताओ मुझे तुमने मुझे जाने दुआ बेटा मुझे पता है तुम इससे नाराज हो पर हमने तुम्हारी साथ क्या खलत किया मैं तुम्हें इस परिवार का हिस्सा मानती हूं हम तुम दोनों से बहुत प्यार करते हैं हम हमेशा तुम्हारे भले की ही सोचते रहते हैं चाहते हैं कि तुम दोनों हमेशा खुश रहो बोलो कहां गलती हो गई हमसे तुम दोनों हमसे नफरत करते हो तुम सही हो मैं ज्यादा दिनों की मेहमान नहीं हूँ बस जाने से पहले तुम दोनों को खुश देखना चाहती हो पर मैं पर अब मेरे अंदर इतनी शक्ती नहीं है बेटा जाओ यहां से फर्क नहीं पड़ता तुम दोनों ने क्या सोचा पर जहां भी रहो खुश रहना आवान दिखा आवान दिखा आवान दिखा बोलो यहीं फाइनल पेइमेंट थी ना किस तरह के इंसान हो तुम तुम्हारे अंदर फीलिंग्स नहीं है इस सबके बाद भी मा से शादी की बात तक नहीं की वो तो सिर्फ इतना चाहती है कि हम दुनों खुश रहे जानते हो सचा कौन है तुम्हारी मा अगर तुम्हें शादी नहीं करनी है तो जाकर उनसे कह दो उनके सामने सच बोल दो और सब ख़त्म कर दो पर मैं उनके जजबातों के साथ इस तरह नहीं खेह सकती सैम आखिर तुम्हें एमोशन से इतना डर क्यों लगता है जानते हो इस दुनिया में लाखो ऐसे लोग होंगे जिनका अपना कोई नहीं होता है और एक तुम हो जिसके पास अपनी फैमिली है जो तुमसे इतना प्यार करती है पर तुम्हें उसे कोई मतलब नहीं मुझे तुमसे कुछ कहना है सैम I am hopelessly in love with you पर अगर तुम अपने मा की प्यार को ही नहीं समझ पाये हो भेर मेरे प्यार को क्या समझोगे तुम्हें कांट्राक की पड़ी है ना कांट्राक्क करना है ना हां गिव ृध मेने मनी धम मेधा मनी अहो Core नाव ip अपनी मां के आज़ों कि तुम्हें कदर नहीं है ना एक दिन आएगा जब तुम पच्टा होगे पर तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा क्या हुआ और नहीं सोणना बैठो मुझे आप लोगों से कुछ बात करनी है मैं और अवंतिका कभी प्यार नहीं करते थे उसने मेरे ही कहने पर प्यार किया एक्टिंग की और शादी के दिन भाग गई और अगर सच कहूं तो उसके ऐसे बरताव का कारण मैं ही हूँ पाप किया मैंने अवंतिका यहां से रोद्य वे चली गई वो आप लोगों से नजरे भी नहीं मिला पा रही थी जहां वो कुछी दिनों में आप सब को समझ गई थी मैं इतने सालों तक आपको नहीं समझ पाए मैं शादी कैसे करता मैं तो आप सब को दुख मोचाना चाहता था क्योंकि तब तक मुझे किसी भी लड़की से जरासा भी प्यार नहीं हुआता पर उसके मुझ से दूर जाने से मुझे हैसास हुआ कि मैं आप सब लोगों के बगएर नहीं जी पाऊंगा मैं यही कहना चाहता था मेरे जैसा परिवार किस्मत वालों को ही मिलता है मैं तो हब सब की माफी का हकदार भी नहीं हूँ पर अवंदिका को माफ कर देना हुआ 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 आपको कुछ नहीं होगा हुआ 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 मैं हर दिन ये प्राथा करूँ यह अर्से उसे वापस लेकर आओ जाओ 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 जली जाओ सम्क जाओ ना मैंने सब सुन लिया है कोई नई स्कीमत बनाना तो तुम्हें मुझसे प्यार हो गया तुमने कभी यह नहीं सोचा कि मैं क्या चाहती हूँ तुमने बस फैसला ले लिया जवाब दो हाँ एज यह सम्से आओ अवान तेका अवारे जहाँ यह सचे जाओ जया है कि अब तुम दोनों शादी करोगे या यह भी नाटक है आजाओ मा तुम्हें आओ ना कहां जा रहे हो तुम मुझे कहां नहीं जा रहे हो जाड़ा रुको तो सेटी मैंसे निकार रहे हैं अब मुझे सांभू कहाना तो जान से मार दूँगा यह लो हुँँँखए जान से नाटक है झाल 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 झाल